हेलो एवरीवन, आज के current affairs एमसीक्यू सेक्शन में JPSC और JSSC के रिलेटेड कुछ important current affairs based MCQ करेंगे, जो आपके JPSC और JSSC के एग्जाम के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाले जितने भी करंट अफेयर्स के वीडियो होंगे तुरंत अवेलेबल हो जाएँ। आप मुझसे इन सारे प्लेटफॉर्म्स के थ्रू भी कनेक्ट हो सकते हैं, जहां पे आपको वीडियो लिंक के साथ साथ पीडीएफ के भी लिंक मिल जाएंगे। चलिए बात करते हैं आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की। जो पहला क्वेश्चन है, पतरातू थर्मल पावर प्लांट की क्षमता कितनी है? 2400 मेगावाट, 2200 मेगावाट, 2000 मेगावाट या फिर 3000 मेगावाट। तो जो पतरातू थर्मल पावर प्लांट है उसकी क्षमता है 2400 मेगावाट। कुछ और डिटेल की बात करें तो Patratu thermal power plant basically NTPC और झारखंड सरकार की सब्सिडरी कंपनी JUVNL और इसी के अंदर में एक कंपनी है JBVNL, उसकी सब्सिडरी कंपनी है। साथ ही इसके जो शेयर्स हैं वो भी डिवाइड हैं। NTPC का जो टोटल शेयर है वो 74% है और जो झारखंड सरकार की जो कंपनी है उसकी मात्र 26% शेयर है। तो आप देख सकते हैं कि शेयर का कितना ज़्यादा डिफरेंस है। आगे बात करें तो ग्रामीण विकास मंत्रालय की परफॉर्मेंस इंडेक्स में झारखंड का कौन सा रैंक है? तो कल ही जो जारी की गई है परफॉर्मेंस इंडेक्स, उसमें झारखंड को फर्स्ट रैंक दिया गया है। मतलब इसका सही आंसर हो जाएगा पहला रैंक। और ये पहला रैंक दिया गया है प्रधानमंत्री आवास योजना जो है उसके बेहतर कार्यान्वयन के लिए, और तथा जो रामगढ़ जिला है उसे फर्स्ट और जामताड़ा जिला है उसे सेकेंड रैंक दिया गया है। तो आप देख सकते हैं कि देश भर में ये जो दो जिला है इसका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिखा है। आगे बात करते हैं तो किस देश से आने वाली वस्तुओं पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगेगा? तो एंटी डंपिंग ड्यूटी जो है ख़ास तौर पे लगेगा चीन से आने वाले वस्तुओं पे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा चीन, और चीन से आने वाली वस्तुओं पर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगेगा। और किस पे लगेगा, कैसे सामानों पर लगेगा? तो जो स्टील और फाइबर से बने सामानों के नापने के लिए जो टेप आते हैं उन टेप्स के ऊपर एंटी डंपिंग ड्यूटी लगेगा। आगे बात करते हैं प्रधानमंत्री द्वारा कौन सा सोलर पावर प्लांट का उद्घाटन किया गया? तो जो प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने रीवा सोलर पावर प्लांट का उद्घाटन किया है। और ये जो रीवा सोलर प्लांट है ये बेसिकली मध्य प्रदेश में है और इसी पावर प्लांट के थ्रू दिल्ली मेट्रो को बिजली सप्लाई की जाएगी और काफ़ी कम रेट्स पर दिल्ली मेट्रो को बिजली अवेलेबल होगी। भादला सोलर पावर प्लांट की बात करें तो ये बेसिकली राजस्थान में है और इसकी कैपेसिटी है 2250 मेगावाट। वहीं शक्ति स्थल पावर प्रोजेक्ट की बात करें तो ये बेसिकली जो है आपका कर्नाटका में है और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो है 2250 megawatt. Ultra mega solar power plant की बात करें तो इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो 1000 मेगावाट है। और रीवा सोलर प्लांट की बात करें तो इसमें टोटल 750 मेगावाट क्षमता की ये जो है पावर प्लांट है। आगे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। किस पोर्टल का शुरुआत प्रवासी मजदूरों तथा उद्योगों के बीच सीधे संपर्क के लिए बनाया गया है? असीम सहायता portal, connect to industries portal या फिर स्किल कनेक्ट फोरम। बेसिकली क्या है कि प्रवासी मजदूर जितने भी आए हैं सभी अभी बेरोजगार हैं और सभी को उद्योगों में रोजगार चाहिए, तो उसके लिए जो है असीम पोर्टल बनाया गया है। असीम पोर्टल के सहायता से जो है उद्योग और मजदूर के बीच सीधा कनेक्शन किया जाएगा। साथ ही एक चीज़ और बताना चाहेंगे कि असीम का जो फुल फॉर्म है आत्मनिर्भर स्किल्ड एम्प्लॉय एम्प्लॉयर मैपिंग, इसका फुल फॉर्म है। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देता हूँ, आत्मनिर्भर स्किल्ड एम्प्लॉय एम्प्लॉयर मैपिंग इसका फुल फॉर्म है। आगे बात करें तो अपाचे हेलीकॉप्टर किस देश से खरीदा गया है? अमेरिका, रूस, इजराइल और इंग्लैंड। तो अपाचे हेलीकॉप्टर बेसिकली अमेरिका से खरीदा गया है और जिस कंपनी द्वारा खरीदा गया है उसका जो नाम है वो है बोइंग। बोइंग से जो है भारत सरकार ने 22 अपाचे हेलीकॉप्टर खरीदे हैं और इसकी डिलीवरी भी पूरी हो चुकी है। और ये अपाचे हेलीकॉप्टर चीन के सीमा के नज़दीक लगाया गया था जब भारत और चीन के बीच स्थिति काफ़ी ज़्यादा नाजुक थी। ये जो हेलीकॉप्टर है ये पहाड़ी भागों में ऑपरेशन चलाने के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इससे काफ़ी ज़्यादा हेल्प हमारे एयरफोर्स को मिलेगी। आगे बात करते हैं, श्री बादल पत्रलेख किस विधानसभा से चुने गए हैं? तो श्री बादल पत्रलेख जो हैं वो जरमुंडी विधानसभा से श्री बादल पत्रलेख जो हैं जरमुंडी विधानसभा से चुने गए हैं तथा इन्हें कृषि, पशुपालन और सहकारिता विभाग का पदभार दिया गया है। ये कृषि और पशुपालन मंत्री भी झारखंड सरकार में हैं। आगे बात करते हैं, इंडियन नेवी की कौन सी प्रोजेक्ट में झारखंड के मजदूरों को काम में लगाया जाएगा? तो ये जो प्रोजेक्ट है ये है वर्षा प्रोजेक्ट। इसमें बेसिकली विशाखापत्तनम में ये प्रोजेक्ट है जहाँ पे जो परमाणु जो रिएक्टर से चलते हैं वैसे परमाणु रिएक्टर से चलने वाले जो पोत हैं, युद्धपोत हैं, उनका निर्माण किया जाएगा। और ये जो वर्षा प्रोजेक्ट में है इन्हें काम पे लगाया जाएगा। इससे पहले झारखंड के मजदूरों को बीआरओ में भी काम के लिए ले जाया गया था और जिसके लिए बीआरओ ने झारखंड के मजदूरों से कांटेक्ट करके उन्हें एक अच्छी सैलरी बेस्ड पर ले गई थी। तो दोस्तों ये था पूरा current affairs. उम्मीद है आप लोगों को पसंद आया होगा। ये जो current affairs है आपको डेली अवेलेबल होगा। डेली जो है ये current affairs आप पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर कोई भी ऐसे फ्रेंड्स जो आपकी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, खासकर जे JSSC या JPSC, तो उनके बीच आप शेयर कर सकते हैं। कैसा लगा ये वीडियो ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। और अगर आपने ये वीडियो देखा तो आपको धन धन्यवाद और बहुत बहुत थैंक यू।